आधा हिंदुस्तान बर्फिस्तान बन गया है। देश के पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी ने कोहराम मचा रखा है। वहीं मैदानी इलाकों में ठंड लगातार सितम ढा रही है। आगे आने वाले दिन और ज्यादा मुश्किल होने वाले हैं। आपको बताएंगे शहर शहर का हाल, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं kashmir की।
जहां तक आपकी नजर जाएगी आपको सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आएगी। छत, कार, दीवार, पहाड़, सब कुछ सफेद नजर आ रहा है। जिंदगी जम गई है, लेकिन आसमान से गिर रही सफेद आफत रुकने का नाम नहीं ले रही है। तस्वीरें जितनी खूबसूरत नजर आ रही हैं, हालात उतने ही बदतर। अब की बार जाड़े में kashmir जम गया है। यहां बर्फबारी रिकॉर्ड तोड़ रही है तो पारा भी दशकों बाद इतना नीचे गया है। जम्मू से लेकर राजौरी, पुंछ और श्रीनगर, पहलगाम, बारामूला में भयंकर बर्फबारी हो रही है। kashmir में न सिर्फ आसमान से बर्फ बरस रही है, यहां सब कुछ जम गया है। गाड़ियों की लंबी कतारें, आसमान से गिरती सफेद आफत, सड़क से लेकर गाड़ी की छत, बर्फ के अलावा आपको कुछ नजर नहीं आएगा। गाड़ी चलाना कितना मुश्किल और खतरनाक है, इसे तस्वीरों से समझा जा सकता है। श्रीनगर को बर्फ ने पूरी तरह से अपनी गिरफ्त में ले लिया है। ऐसा लग रहा है कि मानो बर्फ का आपातकाल हो। जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। लोग घरों से छाता लेकर निकल रहे हैं, सड़कों पर लंबा जाम लग रहा है, लेकिन सफेद आफत है कि रुकने का नाम नहीं ले रही है।
kashmir घाटी में बर्फबारी शुरू हो गई है। आज सुबह से ही लगातार इस चीज़ की आशंका थी और अब लगभग श्रीनगर शहर में और बाकी इलाकों में बर्फबारी हो रही है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले कुछ दिनों तक लगातार इसी तरीके से बर्फबारी होगी। इस बर्फबारी की वजह से जहां एक तरफ जो ड्राई कोल्ड वेव कंडीशन थी उसमें थोड़ा बहुत रिलीफ मिला है, दूसरी तरफ कई सारे लोग जो दूर दराज इलाकों में रहते हैं उनको खासी परेशानी होने की आशंका है।
पूरा kashmir ठंड की चपेट में है। गिरता पारा और snowfall ने घाटी के करीब हर शहर को सफेद कर दिया है। अनंतनाग में भी हालात बदतर होते जा रहे हैं, जहां घर से बाहर निकलते ही जिंदगी जम जा रही है। jammu kashmir की इस तस्वीर को देखकर तो सांसें भी जम जाएं। गाड़ियां बर्फ में दबी पड़ी हैं।
होटल की बालकनी पर बर्फ जमी है। जिधर देखो सब कुछ बर्फ में दबा पड़ा है। ऐसा लगता है जैसे ये आम दुनिया नहीं है, बल्कि हम लोग बर्फिस्तान में आ गए हैं। तस्वीरें jammu kashmir के जवाहर टनल की हैं। साइन बोर्ड भी बर्फ से पटे पड़े हैं। और ये देखिए, बैरिकेडिंग पर बर्फ ही बर्फ है। जवाहर टनल में भयंकर बर्फबारी हो रही है, जिसके चलते बनिहाल में जम्मू श्रीनगर हाईवे को बंद कर दिया गया है। पहाड़ों पर बर्फ ही बर्फ है, रास्ते बर्फ से पटे पड़े हैं, पेड़ों पर बर्फ ही बर्फ है, होटल और मकान तक बर्फ से ढके हुए हैं। इस वक्त पुंछ का हाल कुछ ऐसे समझा जा सकता है कि हर शाख पर बर्फ जमी है। अंजाम ठंड क्या होगा? बर्फबारी ने गाड़ियों के चक्कों पर ब्रेक लगा दिया है। वहीं हालात अभी सुधरने वाले नहीं हैं। मौसम विभाग ने बर्फीले तूफान की चेतावनी भी जारी की है। और ये है jammu kashmir का राजौरी। यहां भी बर्फ देखिए, कई कई इंच बर्फ जमी है। बुलडोजर से बर्फ को हटाया जा रहा है। भारी बर्फबारी से राजौरी के लोगों का बुरा हाल है। इन तस्वीरों को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे बारिश हो रही है, लेकिन ये बारिश नहीं बल्कि बर्फ बरस रही है। jammu kashmir के पहलगाम में बर्फबारी ने स्थानीय लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं।
पहाड़ी इलाकों की बात अगर करें, जहां पे मौसम विभाग ने चेतावनी दायर की है कि पहाड़ी इलाकों में एवलांच आने का खतरा है, वहीं अगर मैदानी इलाकों की बात करें, मैदानी इलाकों में सुबह से ही जबरदस्त बर्फबारी देखने को मिल रही है।
Kashmir का बारामूला भी इस वक्त बर्फ की आगोश में समाया है। सड़कों पर सन्नाटा पसरा है और आसमान से बर्फ गिर रही है। ऐसा लग रहा है जैसे बर्फ ने कर्फ्यू लगा दिया है। लोग घरों के अंदर छुपे हुए हैं, खून जमाने वाली ठंड से बचने की कोशिश कर रहे हैं। jammu kashmir में 40 दिनों का सर्द आपातकाल लगा है। पहाड़ों पर मौसम के इन तेवरों से मैदानों में लोग ठिठुर रहे हैं। Kashmir में मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि आगे भी ऐसा ही मौसम जारी रहेगा। अनंतनाग, कुलगाम, बड़गाम, बारामूला, कुपवाड़ा, बांदीपोरा, गांदरबल, करगिल और लेह में हिमस्खलन की चेतावनी जारी की गई है। प्रभावित जिलों में लोगों को हिमस्खलन प्रभावित क्षेत्रों में न जाने की हिदायत दी गई है। एसडीआरएफ, पुलिस, पैरामेडिकल स्टाफ को एम्बुलेंस सहित सभी जरूरी इंतजाम करने को कहा गया है। श्रीनगर से शुजाउल हक के साथ इश्तियाक सोफी, पहलगाम, आज तक।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।